बरम रखा है तेरे हिज्र का बरना क्या होता है मैं रोने पे आजाओं तो जर्ना क्या होता है बरम रखा है तेरे हिज्र का बरना क्या होता है मैं रोने पे आ जाओं तो जर्णा क्या होता है मेरा छोड़ो मैं नहीं ठकता मेरा काम यही है लेकिन तुमने इतने प्यार का करना क्या होता है मेरा छोड़ो मैं नहीं ठकता मेरा काम यही है लेकिन तुमने इतने प्यार का करना क्या होता है मौत तो मेरी मुठी में रहती है उसकी खातर इससे भी आगे जा सकता हूँ मरना क्या होता है मौत तो मेरी मुठी में रहती है उसकी खातर इससे भी आगे जा सकता हूँ मरना क्या होता है जिन पर वो आखे उटे हैं उनसे जाकर पूचो दूबना क्या होता है पार उतरना क्या होता है एक तादा गजल है कि मैंने ये कब कहा कि वो मुझे को अकेला नहीं छोड़ता मैंने ये कब कहा कि वो मुझे को अकेला नहीं छोड़ता छोड़ता है मगर एक दिन से ज्यादा नहीं छोड़ता मैं जिसे छोड़ कर तुम से चुपकर मिला हूँ अगर आज वो देख लेता तो शायद वो दोनों को जिन्दा नहीं चोड़ता तैस शुदा वक्त पर वो पहुँच जाता है प्यार करने वसूल जिस तरह अपना करदा कभी कोई बनिया नहीं चोड़ता आज पहली दफ़ा उससे मिलना है और एक ख़चा भी है वो जिसे छोड़ देता है उसको कहीं का नहीं चोड़ता लोग कहते हैं तहजीब हाफी उसे छोड़कर ठीक है लोग कहते हैं तहजीब हाफी उसे छोड़कर ठीक है हिजर इतना ही आसान होता तो तौसा नहीं चोड़ता गले तो गले तो लगना है उससे कहो अभी लग जाए गले तो लगना है उससे कहो अभी लग जाए यही नहो मेरा उसके बगैर जी लग जाए गले तो लगना है उससे कहो अभी लग जाए यही नहो मेरा उसके बगैर जी लग जाए मैं आ रहा हूँ तेरे पास ये नहो के कहीं तेरा मजाख हो और मेरी जिन्दगी लग जाए मैं आ रहा हूँ तेरे पास ये नहो के कहीं तेरा मजाख हो और मेरी जिन्दगी लग जाए तू हाथ उठा नहीं सकता तो मेरा हाथ पकड तुझे दुआ नहीं लगती तो शाहिरी लग जाए हमारे हाथ ही जलते रहेंगे सिगरेट से कभी तुमारे भी कपड़ों में इस्तरी लग जाए हमारे हाथ ही जलते रहेंगे सिगरेट से कभी तुम्हारे भी कपड़ моे स्थरी लग जाए मैं पिछले 20 परस से तरी गरिफ्त में उँ कि इतनी देर में तो कोई IG लग जाए कलास रूम हो कलास रूम हो कलास रूम रुप जाई ःुप जाई रुप जाई सुरें सुरें ये शेर मैंने पहले गा था, वाक्याबाद में हुआ जूने खुलासरूम हो या हश्ड कैसे मुम्किन है हमारे होते तेरी गेर आदरी लग जा है भार गजून सुनिया शेर देखिए के उसी ने दुश्मनों को बाख़बर रखा हुआ है ये तूने जिसको अपना कह के घर रखा हुआ है उसी ने दुश्मनों को बाख़बर रखा हुआ है ये तूने जिसको अपना कह के घर रखा हुआ है मैं पागल तो नहीं जो उससे मैं तनखा मांगू यही काफिया उसने काम पर रखा हुआ है मैं पागल तो नहीं जो उससे मैं तनखा बांगू यही काफिया उसने काम पर रखा हुआ है हमारे यही काफिया उसने काम पर रखा हुआ है मेरे कांदें पे सर रहने नहीं देगा किसी दिन यही जिसने मेरे कांदे पे सर रखा हुआ है मैंने जो कुछ भी सोचा हुआ है मैं वो वक्त आने पे कर जाओंगा मैंने जो कुछ भी सोचा हुआ है मैं वो वक्त आने पे कर जाओंगा तुम मुझे जहर लगते हो और मैं किसी दिन तुम्हें पी के मर जाओंगा मैंने जो कुछ भी सोचा हुआ है मैं वो वक्त आने पे कर जाओंगा तुम मुझे जहर लगते हो और मैं किसी दिन तुम्हें पी के मर जाओंगा तु तो बीनाई है मेरी तेरे इलावा मुझे कुछ भी दिखता नहीं मैंने तुझको अगर तेरे घर पे उतारा तो मैं कैसे घर जाओंगा चाहता हूं तुम्हे और बहुत चाहता हूं तुम्हे खुद भी मालूम है हाँ अगर मुझसे पूछा किसी ने तो मैं सीधा मूबे मुगर जाओंगा उसी जगाँ पर जहां कई रास्ते मिलेंगे पलटके आए तो सबसे पहले तुझे मिलेंगे अगर कभी तेरे नाम पर जंग हो गई तो अगर कभी तेरे नाम पर जंग हो गई तो हम ऐसे पुझे पहली सफ में कड़े मिलेंगे तुझे ये सड़के मेरे तवस्त से जानती है तुझे हमेशा ये सब इशारे खुले मिलेंगे हमें बदत और नसीब दोनों समारने है हम उसके माथे का प्यार लेकर गले मिलेंगे ना जाने कब उसकी आँखे चलकेंगी मेरे गम में ना जाने किस दिन मुझे ये बड़तन बरे मिलेंगे तु तु जिस तरह चूम कर हमें देखता है आपी हम एक दिन तेरे बाज़ों में मरें मिलेंगे जब से उसने खेंचा है खिड़की का पड़दा एक तरफ उसका कमरा एक तरफ है बागी दुनिया एक तरफ जब से उसने खेंचा है खिड़की का पड़दा एक तरफ उसका कमरा एक तरफ है बागी दुनिया एक तरफ मैंने अब तक जितने भी लोगों में खुद को बाटा है बच्पन से रखता आया हूँ तेरा हिसा है एक तरफ यूँ तो यूँ तो आज भी तेरा दुख दिल तहला देता है लेकिन तुझ से जुदा होने के बाद का पहला हफता है एक तरफ धूप पड़े उस पर तो तुम बादल बन जाना अब वो मिलने आये तो उसको घर ठहराना तुम को दूर से देखते देखते गुजर रही है मर जाना पर किसी गरीब के कामना बहुत मजबूर होकर नहीं तेरी आँखों से निकला खुशी से कौन अपने मुलक से बाहर रहा है गले मिलना न मिलना तो तेरी मर्दी है लेकिन तेरे चेहरे से लगता है तेरा दिल कर रहा है आखर में एक सरह की घजल है तर्या मुझा अजड तक चईवदे है महब्बत में धक चईवदे है तोड़े कहीं जाते साकू यार क्रकरन असा मूटे ते बैठक चईवदे है बलोचा से पते क्या था अचानक उन्दी जुद्धी ते अजरक चईवदे है लोचा से पते क्या था अचानक उन्दी जुद्धी ते अजरक चईवदे है ओघ्दा बल्दा नेवे याना नेवे असानी राद हैनक चईवदे है रले रले रामन का कस्मा चैनदा रहे गए जैंदी शादी ते डोलक चईवदे है रले रामन ज्यां कस्मा चैन्दा रहे गए जैदी शादी ते ढोलक चाहिवदे है एकेजी डैन टक्री है या साकूं एकेजी डैन टक्री है या साकूं अजान ते जिस्म ते चाक चाहिवदे तुम्हे हुसन पर दस्तरस है तुम्हे हुसन पर दस्तरस है महबद महबद बड़ा जानते हो तो फिर ये बताओ कि तुम उसकी आँखों के बारे में क्या जानते हो ये जोगराफिया, फलसफा, साइकालोजी, साइस, रियाजी बगएरा ये सब जानना भी एहम है, मगर उसके घर का पता जान दो आखर में एक घजल और उसके बाद एक नाजमा रुप जान दो के मास्मू के तगयर को भापा नहीं, छत्रियां खोल दी मास्मू के तगयर को भापा नहीं, छत्रियां खोल दी जखम भरने से पहले किसी ने मेरी पट्रियां खोल दी मास्मू के तगयर को भापा नहीं, छत्रियां खोल दी जखम भरने से पहले किसी ने मेरी पट्रियां खोल दी हम मचेरों से पूछो, समंदर नहीं है, ये फ्रीत है तुमने क्या सोचकर साहिलों से बनीकश्टियां कौल दी उसने वादों के परबत से लटके हों को सहारा दिया उसकी आवाज पर कोह पेमाओं ने रसियां कौल दी उसने वादों के परबत से लटके हों को सहारा दिया उसकी आवाज पर कोह पेमाओं ने रसियां खोल दी दश्टे गुर्बत में में और मेरा यार शब्जाद वाहम मिले यार के पास जो कुछ भी था यार ने घटड़ियां खोल कुछ बरस तो तेरी याद की रेल दिल से गुदरती रही और फिर मैंने ठक हार कर एक दिन पड्रियां कॉल दी उसने सहराओं की सैर करते हुए एक शजर के तले अपनी आँखों से एनक उतारी के दो हिर्नियां कॉल दी आज हम कर चुके एहद तरके सुखन पर रकम दस्तखत आज हम कर चुके एहद तरके सुखन पर रकम दस्तखत आज हमने नए शायरों के लिए बर्तियां कॉल दे एक एक दाम सुनाएं मरिया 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 में सुनाएं मैं आईनों से गुरेज करते हुए पहाडों की कोख में सास लेने वाली उदास जीलू में अपने चेहरे का आक्स देखों तो सुचता हूँ के मुझ में ऐसा भी क्या है मरिया मैं आईनों से मैं आईनों से गुरेज करते हुए पहाडों की कोख में सास लेने वाली उदास जीलू में अपने चेहरे का आक्स देखों तो सुचता हूँ के मुझ में ऐसा भी क्या है मरिया मरिया तुम्हारी बेसाखता मुहबत जमीं पे फैले हुए समंदर की वुस्सतों से भी मावरा है मुहबतों के समंदरों में बस एक बहीरा हिज्र है जो बुरा है मरियम खला लबर्दों को जो सितारे मुआफ़े में मिले थे वो उनकी रोशनी में ये सोचते हैं के वक्त ही तो खुदा है मरियम और इस तालुक की गठ्णियों में रुकी हुई साथों से हटकर मेरे लिए और क्या है मरियम अभी अभी बहुत वक्त है के हम वक्त दे एक दूसरे को मगर हम एक साथ रह के भी खुश न रह सकें तो मुआफ़ करना कि मैंने बच्पन ही दुख की देहलीज बर गुजारा मैं उन चरागों का दुख हूँ जिनकी लवे शबे इंतदार में बुज गई मगर उन से उटने वाला धुआ जमानों मकामें खैला हुआ है अब तक मैं कोह सारों और उनके जिस्मों से बहने वाली उन आफशारों का दुख हूँ जिनको जो लोग दिल से उतर गए हैं किताब आंकों पे रख के सोई थे मर गए हैं मैं उनका दुख हूँ जो लोग दिल से उतर गए है किताब आखों पे रख के सोए थे मर गए है मैं उनका दुख हूँ जो जिस्म खुद लज़ती से उकता के आईनों की तसलियों में पले बड़े है मैं उनका दुख हूँ मैं घर से भागे हूँ का दुख हूँ मैं राद जागे हूँ का दुख हूँ मैं साहिलों से बंदी हुई कष्टियों का दुख हूँ मैं लापता लड़कियों का दुख हूँ खुली हुई किड़कियों का दुख हूँ मिटी हुई तख्तियों का दुख हूँ ठके हुए ब सावन में खूटती है वो शाफ तुम हो जो पिंग बारश के बाद बन बन के तूटती है वो पिंग तुम हो तुम्हारे होटों से साथ उने समातों का सबक लिया है तुम्हारी ही साके संदनी से समंदर उने नमक लिया है तुम्हारा मेरा मौामला ही जुदा है मरियम तुम्ह अब कलास से निकली थी मुस्कुराते हुए हमारी पहली मुलाकात याद है न तुम्हे इशारे करते थे तुम मुझको आते जाते हुए तमाम रात वो आखे न भूँखती थी मुझे के जिन में मेरे लिए इस्दत और वकार दिखे मुझे ये दुनिया बयाबान थी मगर एक दिन तुम्हे एक बार दिखे और बार बार दिखे मुझे ये डर था कि तुम भी कहीं वही तो नहीं जो जिस्म पर ही तमना के दाख छोड़ते हैं खुदा का शुक्र कि तुम उन से मफ्तलिफ निकले जो पूल तोड़ के घुसे में बाख छोड़ते हैं ज्यादा वक्त ना गुजरा था इस तालुक को कि उसके बाद वो लम्हा करीं करीं आया चुआ था तुमने मुझे और मुझे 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 पर यगीन आया था लेकिन कभी नहीं आया फिर उसके बाद मेरा नशाय सकूत गया मैं कश्म कश्म थी तुम मेरे कौन लगते हो मैं अमरिता तुमे सोचू तुम मेरे साहर हो मैं फारहा तुमे देखू तो जान लगते हो हम एक साथ रहे हमें एक साथ रहे और हमें पताना चला तालुकात की हद बंदियां भी होती है मुझबतों के सफर में जो रास्ते हैं भही हवस की संत में पगड़न्डियां भी होती है तुमारे वास्ते जो मेरे दिल में है हाफी तुम्हें मैं काश ये सब कुछ को भी बता पाती और अब मजीद ना मिलने की कोई बजा नहीं बस अपनी मां से मैं आखे नहीं मिला पाती